हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो छुट्टियां भी बढ़िया ही बीती होंगी आपकी। तो काफ़ी दिन से वीडियो नहीं आ रहे थे, तो मैं कहीं गया हुआ था, वहाँ नेटवर्क प्रॉब्लम था। अब जो है रेगुलर वीडियोस मिलेंगे आपको। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं CLASS 8th के वीडियो से। तो आज की जो हमारी वर्कशीट है वो है CLASS 8th की इंग्लिश की वर्कशीट, जो कि है 28/10/2020 की वर्कशीट नंबर 10 है ये। और ये जो है ना, ये ग्रामर की वर्कशीट है, ठीक है। किसकी है? ग्रामर की है। इसमें हम ग्रामर के दो टॉपिक समझेंगे। पहला तो जो हो है हमारा टॉपिक वो है नाउन, ठीक है, और फिर adjective, ठीक है। नाउन और adjective, ए डी जे लिख देता हूँ मैं सिर्फ। तो ये क्या होते हैं, कैसे इनका यूज़ होता है, सब आप वीडियो पूरा एंड तक देखो, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। दोबारा कभी आपको अपनी लाइफ में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है अगर आप वीडियो एंड तक देखोगे तो। तो चलिए फिर पढ़ते हैं हम, ठीक है, Noun and adjective. Now देखिए, आप ए वाला देखिए, यहाँ कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं, आपको कुछ मैच करना है। वैसे तो I think सारे बच्चों को पता ही होगा नाउन क्या होता है। Noun is a name of a person, place और थिंग। फिर भी चलिए हम करते हैं। पहला है, देखो यहाँ मैच द फॉलोइंग करना है हमें। नाउन्स दिए हुए, ये सारे नाउन हैं। ये क्या है? ये सारे नाउन हैं। हमें इनकी खासियत से, इनकी क्वालिटी से इनको कंपेयर करना है, ठीक है। जो नाउन की विशेषता बताए ऐसे वर्ड से हमें कंपेयर करना है। देखो पहला दिया हुआ है ब्रिक्स। ब्रिक्स मतलब ईंट। ईंट कैसी होती है? ईंट हार्ड होती है, ठोस। तो ये हमारा नाउन है, ये हमारा adjective है। Adjective क्यों है? क्योंकि ये इस नाउन की खासियत बता रहा है कि ब्रिक कैसी है, ब्रिक ठोस है, हार्ड है, मजबूत है, ठीक है। तो ये सारे क्या है? ईंट की खासियत बताने वाले शब्द हैं। तो वो सारे क्या कहलाएंगे? Adjective कहलाएंगे। वैसे ही हमारा सेकंड वर्ड है नाइफ। तो नाइफ तो हमारा हो गया नाउन, है ना, क्योंकि इसको हम छू भी सकते हैं, देख भी सकते हैं, है ना, और ये नाम भी है एक। अब नाइफ कैसा होता है बताओ, कैसा होता है? नाइफ शार्प होता है। तो ये क्या हो गया? नाइफ की एक तरह से क्वालिटी हो गई, नाइफ की विशेषता हो गई। तो ये क्या हो गया? ये हमारा adjective हो गया। और किसका adjective? नाइफ का adjective. Now pillow. अब पिल्लो कैसी होती है? पिल्लो एक नाउन है, तो पिल्लो होती है सॉफ्ट। सॉफ्ट होती है ना पिल्लो, पिल्लो फाइट भी की होगी आपने। तो ये सॉफ्ट क्या हो गया? ये पिल्लो के लिए adjective हो गया, A D J. Now cake. अब देखते हैं हम केक। केक कैसा होता है? केक हमारा क्या है? केक हमारा नाउन है, केक हमारा Noun है ना, तो केक कैसा होता है बताओ? केक होता है, चलो नीचे में कर लेंगे हम, पहले प्लांट कर लेते हैं। प्लांट कैसा होता है हमारा? ग्रीन होता है। ये हमारा Noun, ये हमारा adjective. Adjective क्यों? क्योंकि Noun की विशेषता बता रहा है ये, ठीक है। विशेषण कहते हैं हिंदी में इसको, जो संज्ञा की विशेषता बताए उसे हम क्या कहते हैं? विशेषण। तो इंग्लिश में जो Noun की स्पेशलिटी बताए उसे हम adjective कहते हैं। थोड़ा और नीचे आते हैं, अब आते हैं केक पे, ठीक है। तो ये रहा हमारा केक। केक कैसा होता है? स्वीट होता है। तो ये हमारा Noun, ये हमारा adjective, ठीक है, क्योंकि Noun की विशेषता बता रहा है। अब सन कैसा होता है? सन होता है ब्राइट। तो ये हमारा Noun है सन, और ब्राइट क्या है? सन के लिए adjective है, सन की विशेषता बता रहा है, यानी ये संज्ञा, सन क्या है संज्ञा, ये क्या है विशेषण, ठीक है। अब आते हैं सेकंड वाले पे, सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। Now write the describing words for the following, you may use the words from the box below. आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको कुछ वर्ड्स लिखने हैं डिस्क्राइब करने के लिए। जैसे पहला देखो, पहला एग्जांपल मैं आपको समझाता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से। यहाँ एक क्या दिया हुआ है, रोज़। अब रोज़ को डिस्क्राइब करने के लिए, रोज़ की तीन विशेषता बताने के लिए आपको तीन वर्ड्स लिखने थे, जो कि ऑलरेडी यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है। तो आपको ये तीन वर्ड्स लिखने थे रोज़ की विशेषता बताने वाले। देखो हमने क्या लिखा है, write three words to describe a rose. Rose कैसा होता है? पिंक होता है, ब्यूटीफुल होता है और फ्रेग्रेंट, यानी बहुत बढ़िया खुशबू आती है उसमें से। तो ये रोज़ क्या है? ये हमारा Noun है, छू सकते हैं, देख सकते हैं इसको हम, नाम भी है इसका रोज़। और रोज़ की क्या विशेषताएं हैं कि वो कैसा है? पिंक है, ब्यूटीफुल है, बहुत बढ़िया खुशबू आती है। तो ये तीनों वर्ड क्या हो गए? ये तीनों वर्ड हमारे हो गए adjective, क्योंकि ये Noun की विशेषता बता रहे हैं, ठीक है। तो वैसे सेकंड क्वेश्चन करते हैं अब हम, थोड़ा मिटा देता हूँ मैं इसको। ये आजा हमारा हो जाएगा second question, write three words to describe yourself. अब आपको तीन वर्ड लिखने हैं अपने आप को डिस्क्राइब करने के लिए, ठीक है। तो अपने आप को डिस्क्राइब करने के लिए आपको तीन वर्ड लिखने हैं, यानी अपनी तीन विशेषताएं आपको बतानी है, यानी अपने बारे में आपको तीन adjective बताने हैं। अगर आपको अच्छे से आता है तो आप यहाँ लिख सकते हो कि आप स्मार्ट हो, ऑनेस्ट हो, गुड हो, है ना। नहीं आता है तो नीचे बॉक्स दिया हुआ है, हम बॉक्स में से देख के भी कर सकते हैं। ये देखो नीचे बॉक्स दिया हुआ है, इस बॉक्स से भी हम कर सकते हैं। तो मैं बॉक्स से ही कराता हूँ आपको। चलो, तो आपको तीन वर्ड लिखने हैं अपने बारे में। तो आप क्या लिखोगे कि आप क्या हो? आप ऑनेस्ट हो, ये लिख सकते हो आप। आप ईमानदार हो, ठीक है। आप एनर्जेटिक हो, हमेशा एनर्जी से भरे हुए रहते हो, कोई भी काम करने के लिए तैयार। कोई बात नहीं, झूठ बोल रहे हो अपने बारे में, बोल दो, क्या फ़र्क पड़ता है। और आप कैसे हो?
आप लिख सकते हो कि आप हार्ड वर्किंग हो, बहुत मेहनती हो, बहुत काम करते हो, टाइम पे होमवर्क करते हो, टाइम पे भेज देते हो, इसका उल्टा ही करते हो आप, है ना। तो ये तीन वर्ड आप कहाँ लिख सकते हो, यहाँ, यहाँ, यहाँ। तो आपने अप-, अपनी तीन विशेषताएँ बताई, तो ये वर्ड्स क्या हो गए, ये हो गए एडजेक्टिव, किसके लिए, आपके लिए। नाउ आते हैं इस वाले क्वेश्चन पे हम। वैसे तो ये तीसरा है, लेकिन तीसरा नीचे दिया हुआ है, चौथा ऊपर दिया हुआ है। Now write three words to describe your favourite food. अब आपका फेवरेट फूड कैसा है इसको डिस्क्राइब करना है आपको। I think ज़्यादातर का फेवरेट फूड मोमोज ही होगा, फ्राइड मोमोज, चिली मोमोज, है ना, ग्रेवी मोमोज। तो हम करते हैं डिफाइन आपके फेवरेट फूड को कि वो कैसा है, उसकी विशेषताएँ बतानी है, यानी उसके एडजेक्टिव्स बताने हैं। तो आपका फेवरेट फूड कैसा होगा, पहले मिटा दूँ मैं इस वाले को। अब फिर से तीन वर्ड देखो, तीन वर्ड में बताता हूँ आपको। सबसे पहले तो आपका फेवरेट फूड स्पाइसी होगा, स्पाइसी सबको पसंद है, है ना। फिर वो कैसा होगा, वो यमी होगा, बहुत टेस्टी होगा। फिर क्या होगा, वो किसी किसी को स्वीट भी पसंद है या फिर क्रंची, क्रंची चिली पोटैटो होता है ना, क्रंची फ्राइड पोटैटो, है ना, पकौड़े, पकौड़े भी क्रंची होते हैं, चिप्स, चिप्स भी क्रंची होती है। तो ये तीन वर्ड आप कहाँ लिखोगे, यहाँ लिख सकते हो क्रंची, यहाँ लिख सकते हो स्पाइसी, यहाँ लिख सकते हो यमी। तो ये आपकी फेवरेट फूड की विशेषताएँ हैं। तो वो क्या होगा, ये तीनों एडजेक्टिव हो गए आपके फेवरेट फूड के लिए। हम आते हैं इस वाले क्वेश्चन पे। Write three words to describe your mother and father. अब आपको अपने मदर और फादर को डिस्क्राइब करने के लिए तीन वर्ड्स लिखने हैं, यानी उनकी तीन विशेषताएं बतानी है। यानी आपको मदर फादर जो कि एक नाउन है उसकी तीन एडजेक्टिव्स बताने हैं। तो आपके मदर फादर कैसे हैं, सबसे पहली चीज़ तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, आपकी हमेशा हेल्प करते हैं। फिर क्या है, बहुत ज़्यादा लविंग है, आपको प्यार करते हैं, ठीक है। और क्या है, और कुछ बताओ। और वो हार्ड वर्किंग भी हैं, बहुत काम करते हैं, है ना, आपके लिए। तो ये तीन वर्ड्स आप यहाँ पे लिख सकते हो, हेल्पफुल, हार्ड वर्किंग और लविंग। नाउ आते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे। Write three words to describe the clothes that you are wearing. अब आपने जो कपड़े पहने हुए हैं अभी, उनको आपको डिस्क्राइब करना है तीन वर्ड्स में, यानी इन कपड़ों की विशेषता आपको बतानी है, यानी इन कपड़ों के लिए आपको एडजेक्टिव्स बताने हैं, ठीक है। तो चलो ये भी करते हैं हम, पहले मैं मिटा देता हूँ इसको, चलो ये भी करते हैं। तो अभी आपने कपड़े पहने हैं वो कैसे हैं, सबसे पहली चीज़ तो वो क्लीन है, साफ़ सुथरे हैं, साफ़ कपड़े पहने हैं ना भाई। <clears throat> और वो कपड़े कैसे हैं, और वो कपड़े हैं स्टिच्ड, वेल स्टिच, यानी अच्छे से सिले हुए हैं, क्लीन है, अच्छे से सिले हुए हैं, ठीक है।
और हो सकता है आपने रेड कलर रेड कलर के कपड़े पहने हो तो आप लिख सकते हो हाँ रेड है वो कपड़े, ठीक है। तो ये तीन वर्ड्स आप यहाँ पे लिख सकते हो, क्लीन, वेल स्टिच्ड और रेड, ठीक है। तो ये हमने दो क्वेश्चन कर लिए। अब हम समझते हैं कि हमने किए क्यों, हम समझते हैं कि हमने किए क्यों। Now the words on the right describe the picture, nouns on the left. अब है क्या कि ये जो नाउन्स दिए हैं ना इधर पे, ये सारे नाउन हैं, और जो राइट में सब दिए हुए हैं ये क्या कर रहे हैं, इन पिक्चर्स को डिस्क्राइब कर रहे हैं। तो ये क्या है, ये adjective है। The words that are use to describe a noun और प्रोनाउन आर कॉल्ड adjective. तो किसी भी नाउन यानी कि संज्ञा और किसी भी प्रोनाउन यानी कि सर्वनाम को या उसकी की विशेषता बताने वाले जो शब्द होते हैं ना, उन्हें हम विशेषण कहते हैं, यानी कि इंग्लिश में कहें तो adjective कहते हैं। चलो और अच्छे से समझाता हूँ। अगर देखो मैंने आपसे कहा बस, मैंने कहा बस, तो आप कहोगे हाँ एक बस है, इसके आठ पहिए होते हैं, खिड़की विड़की होती है वाली बस। मैंने कोई विशेषता नहीं बताई इस बस की, बताई है क्या? नहीं, बिल्कुल भी नहीं बताई। लेकिन अगर मैं कहूँ ब्लू बस, क्या मैंने कोई विशेषता बताई अब? हाँ वेरी गुड, मैंने बताई, क्या बताई कि वो बस जो है ब्लू है। तो हमारा बस क्या हो गया, बस तो हमारा हो गया नाउन, और उसकी विशेषता क्या है कि वो ब्लू है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया adjective. समझे? अब नीचे वाला हम करेंगे ना ये सी वाला क्वेश्चन, तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। वीडियो पूरा देखो आप। अगर अभी तक समझ में आया है तो लाइक ठोको, ठोको लाइक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। <clears throat> अब यहाँ पे हमें क्या करना है, adjective फाइंड आउट करने हैं। Circle the adjective in the passage and fill them in the blanks below. हमको इस पैसेज में adjective को सर्कल करना है और फिर पैसेज में भर देना है। मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। Now a little boy, देखो पहला करके दिखा रखा है। बॉय क्या है हमारा, नाउन है। लिटिल क्या कर रहा है, उस बॉय के बारे में विशेषता बता रहा है कि वो लड़का छोटा है। तो लिटिल क्या हो गया हमारा, adjective हो गया। ये हो गया adjective. देखो रेड कलर में जो भी मैं करूँगा ना वो सारे adjective होंगे। A little boy name Raju put on his warm jacket. अब देखो जैकेट क्या है, नाउन है, लेकिन वो कैसी जैकेट है, गर्म, तो यानी वार्म क्या है, जैकेट की विशेषता, तो ये भी क्या है हमारा adjective है। किसके लिए adjective है, जैकेट के लिए। Went outside his cosy home. अब देखो होम क्या है, नाउन है, और कोजी क्या है, आरामदायक। कैसा घर है वो, आरामदायक, तो कोजी भी क्या है, adjective है। इट वाज कोल्ड नाइट। अब देखो नाइट क्या है, नाउन है, लेकिन कैसी नाइट है, ठंडी, तो कोल्ड क्या है हमारा, adjective है। विद अ क्लियर स्काई। अब स्काई कैसा है, क्लियर है, तो ये क्या है हमारा, adjective है। The stars were bright and he looked at the beautiful constellation. अब कॉन्स्टेलेशन होता है ग्रुप ऑफ स्टार्स, लेकिन वो कैसा कॉन्स्टेलेशन है, ब्यूटीफुल है, तो ये क्या है हमारा, adjective है, ठीक है, विशेषता बता रहा है ना। Suddenly he saw a shooting star. कैसा स्टार देखा उसने, शूटिंग स्टार। तो शूटिंग क्या है यहाँ पे हमारा, स्टार के लिए adjective है।
यानी स्टार की विशेषता है। He couldn't stop gazing at the sky and wondering at the beauty of the night sky. तो देखो हमको काफ़ी सारे adjective मिले हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और भी मिल सकते हैं आपको, ठीक है। तो हमको क्या करना है, वो यहाँ पे लिख देने हैं। और भी मिल सकते हैं आपको, मैंने कुछ बताया भी नहीं है, आप खुद ढूंढो उनको, ठीक है। अब देखो यहाँ पे an adjective is usually placed before a noun. अब देखो adjective की एक खासियत है कि वो लगभग हमेशा, लगभग ऐसा नहीं है कि हमेशा ऐसा ही होगा, लेकिन हमेशा वो नाउन के पहले इस्तेमाल होता है। जैसे कि देखो बॉय जो है ये नाउन है हमारा, ये नाउन है ना, इसके पहले adjective इस्तेमाल हुआ है। देखो यहाँ भी देखो होम के पहले adjective इस्तेमाल हुआ है, और होम क्या है हमारा, नाउन है, ठीक है। यहाँ भी देखो नाइट हमारी नाउन है, उसके पहले कोल्ड इस्तेमाल हुआ है, है ना। वैसे स्टार हमारा नाउन है, यहाँ शूटिंग उसके पहले इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। तो हमेशा adjective noun के पहले ही मिलेगा आपको। तो यहाँ हमारी वर्कशीट होती है ख़त्म, है ना। और अपने हाथ धोते रहिए पानी से, साबुन से, कोरोना से बचना है तो। That's all for today, have a nice.